अरी ही ओम्मा सप्त व्याद दसाडेशु मिर्ग कालंजरे गिरव चक्रवाका सरद्धीपे हमसा सरसिमानसे तेपी जाता कुरु छेत्रे ब्रह्मना बेदपारगा प्रास्थिता द्रिगमद्वानम युयम कीम वसीदाथा ये वे प्रमुख्या कुरु जांगलेशु जातास तथा दासकुले मिर्गास कालंजरे सप्त चक्रवाका ये मानसे तेपायमत्र सिद्धा समादनिय स्रद्धालु भक्त माहनु बाब हमीले अईले बिशेशगरी पित्री भक्तिले युक्त भहेको सास्त्रिय भचला यहां उद्धोस गर्याउं स्रद्धया क्रियते इती स्राद्ध जुन कर्मा स्रद्धा पुर्वाक गरिन छा त्यो स्राद्ध हो हामरो वैदिक सनातन परंपराले धर्माले मानव जीवन मा बिविन्न विशिष्ट कर्मा हरु गर्नू पर्ने कुरा उल्ले गरेको छा ती विशिष्ट कर्मा हरु मा दे स्राद्ध कर्मा पनी यहुटा अतेंत महत्त पुना विशिष्ट कर्मा हो स्राध्धा को बारे मात मंԲे उद्धभोस गरि सकें श्रध्धा पुर्वाक जुन कर्म गरिन छा प्योग स्राध्धा अभशें पूर्वाक गरदमां कसलाई कसरी स्राध्धा गरनले तो ये विछें मां सास्त्र हर मां उले गरिएको छा विशेश गरी आफना दिबंगत पित्री होर का निम्ति स्रद्धाले अन्न, जल, पिंड, परदान गरीने एवटा कर्म स्राद्ध स्राद्ध का बिविन भेद सास्त्र और मा बढ़िछ विशेश गरी बिविन पुराण हरू और तेसे गरी स्राद्ध प्रकास, निरणय सिंदू आधि मा नित्य, नयमेति, काम्य, तेड़्थ रपार्मन स्राद्ध हर को बारे मा निकाई विशिष्ठ चर्चा गरी एको छा अब ती स्राद्ध हर मद्धे पार्मन स्राद्ध पन यहुटा हो पार्मन स्राद्ध विशेश गरी सुरे नाड़ भगवान कन्य राशी मा गई को अवस्ता मा पित्री पक्ष मा गरीने एक परकार को स्राद्ध हो अर्थात आश्मिन कृष्ण पर्ति पदा देखी आउसी सम्म अमावसेति थी सम्म पार्मन स्राद्ध गरीन्छ जसलाई सोर स्राद्ध भनेरबनी भनिन छा बने यो सास्त्र सम्मत रुपले पार्मन स्राद्ध हो अब स्राद्ध नाई किना गरनु परदा छा एस विश्यमा मायाहर मीच उल्लेक गरदा छू सास्त्र अर्मां श्राध्य किना गर्णु पर्न विशए मां बड़न गरिये को छ시 स्राध्यात परतरम नान्याथ श्रियस्करमूदा हिरितम तास्मा सर्व प्रियत ने श्राध्याम कूर्याद भी चक छण एसका अर्था हो मानव जीवन का निम्ति जुन घरमा। दीवंगत पीतरिहर को ऩाणिमती जल अन्यश्डब्स प्रदान गरी देए। पीतरिहर को टिथी का दिना पीतरिहर को इस्व्रण गर्देई ष्राद्त कर्म गरी गरी देए। तियो घरमा पीतरिहर को आशिरबाद हुदेए। जुन घहर मा पित्रिहर को आसिर्बाद रहा दैना, तियो घार मा यती श्चाहि देवा आसिर्बाद रहा..çar ना आधी त्याधी गरी रहे पनि , तैसको कुनाई अर्था साश्रावर मा भनियाको छा जुन घारमा पित्रीक हरु परसंथा होणुँछा थेला गहर मा देवा आशिर्वाद रहने गार्दा छा देवतावरले, जतिनाइजिर्वाद प्राप्त गरता पने पित्रीक हरुरू रुस्टचण भने दियो घारमा सुखासांतिर सम्रिhte होद असरर था, हाम्रो काव वाई दिक्सनातन धारम मले, स्राद्द लाइनीकाई महत तो धियेको छहा यज कारनले पणि स्राद्द गरना अत्यम्त आवशेक्ता हा , coin be tive गरना चाहा चुअ ऑको दिस्थ स्राद्द मध्ध्यान अमा गरनू परदछा, तेसें गरी पार्मन स्राद्द मा विशेस गरी आफना घरती रका तीन पुस्ता पित्री हरुलाई आफना सबस्राद्द पित्री हरुलाई रहेता पनी, हामी यो कलियोग मा अलप आयू, अलप विद्ध्या, अलप ज्यान, अलप समय, अलप धन, आधित्यादी का कारणली गर्दा, ये सरी इच्छावडा पित्री का निम्ति पिन्दान, रज्जला दान, गर्नाई परदा छो, रा विशेदेव पित्री हो लाई पनी हामी यो महला ये सराद्ध मा विशेद्या आरधना गर्दा छो, विशेदेव घर तरफ का विशेदेव रा मावला तरफ का विशेदेव और लाई पनी आरधना गर्दा छो, रा तेसे गरी सके सम्मा सराद्ध गर्दा सुद्ध अन्न, आपले भोजन गर्ने अन्न, हामीले स्राध्ध मारपण कर्न परदला स्रे भम सरध्धा पुरुभा गरिनी कर्म वहां कारनी गर्धा श्राध्ध मां सुध कान्य डा पवित्र जल्क ते सुध घए गरे सान्त मनले धीर मनले हामिले स्राद्ध गर्ना तयार हुनु पर्दछा स्राद्ध गर्नु पर्दछा रा त्यसेगरी स्राद्ध मां हामिले अरपन गर्दा बिसेस गरी फूल स्यता फूल हरू पित्री का निम्ति अत्यन्त बिसिष्ट रहे का उन्छान स्यता फूल अनि तुल कि दूले सी पत्रदल रा तेसे गरी तूलासी मंजरी रा तेसे गरी आमे श्राद्धमा तील पुष्प पनी चड़ाउन शक्ता चाहूं रा भेंगराज स्राद्धका निमति। अतेन्त महत तले उगता चा भीसेस करी दसा कर्ममात भृंगराज नवई नहीं उदाईना श्रा आन्त मनले अतेंत स्रद्धा पुर्वग अतेंत आस्ता रविश्वास ले आफना पित्री का निम्ती स्राद्धा गरूं। समादर्य श्रद्धालु भक्त मानुवाब यो बर्षको स्राद्ध यहीं मिती 277 साल पास मैना सत्र गते बुदबार बाट आरम्म अउन्छा बने यो 277 चा मैना एक गते सम्मा रहन छा यो स्वर दिन भरी आमी विशेस गरी पित्री का निम्ती अतेंत स्राद्धा भाबले सम स्राद्ध भरी मामस भोजन ना गरूं यो स्राद्ध भरी स्राद्ध वाट बर्जित अन्नहर शन ती बर्जित अन्नहर आमीले ग्रहन ना गरूं और अनि यो स्वर दिन सम्मा पित्री का निम्ती शांत मले धेर मले समर्पीत हुदै आपनो बुआ हजुर बुआ को निम्ती श्राद्ध को तीथी हमिलाई ज्याद छाइना स्राद्ध को तीथी आमीले भूलिये को छा बहने पनी यो स्वर श्राद्ध भरी चाइना आमीले विशेश गरी एक आदसी तीथी मा गरन सकता छां। अदसी ती पनी हमिले गरन सक्ये न वणे आउशी मा गरना सकता छां। तियो आउसी सम्भापने हमिल्हाही सम्भव नरहने अवस्तार ओे विस्यत्त कारी आपणो भूगाईली ब्लाया हांगता गरनो परूपण 22 लमें अर्शेत्य yapan कपाल काटनी के नागाटने एस वी सेमा धेरही चर्चा परी चर्चा पाइन छा गरूर पुराणमा क्ये उल्ले गरिये को छा बने जुन संतान आपना आमा बाभु को कोख बाट आत्मा बाट छुट्टी एर जन्मिय का हुंछन जुन संतान लाई आमाले 10 महीना समा कोख मा राखे रा जन्माय की हुंछिन रा बुआले हुर कांने ठूल यवट जाइ देन हुंछा आपना संतान का निम्ति तो तेत्रो देन रहे को ती संतान जसला आत्मा जहा भनीन छा संस्कृतमा आत्मा जहा बनीको आत्मा बाट जन्मिय का रा तेष्ता कर्द सबने तेसको कुने अर्था छाइना तिनला आत्म जह अर्थाद आत्म बाट जन्मेका आत्म बाट चुट्येका बन्न सकी दैना जुन गरुड कुराण में उल्लेक्षा तसर्था पनी अब कपाल छहुर आधित्याधी पनी श्राद्ध मा अत्यन्त महत्त राग्द कामी काल आएका इंश बहुत गहारू आका असांति हरू आम्य का भहेका ईविविन्ण साइब्स अंस्य हरू हम हम्रों मनमा भुट्यक्रति हरू नास भहर दान्चन पेसका निम्तिपनी अमि श्रद्धा पुरवक श्राद्ध कर्ममा अब लागं वन्दाई बिदा हुन्छ हारी ओम ता साथ कारेक्र महरू यहरी सके बसी यहार लाइक कस्तो लाग छो यहार लाइका सुजा बहली कॉमेंट मा लेख दै यो चैनल लाइक सुस्क्राइब गर देन हुना मा अहार दिखनी बदन गर दाचुँ